Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आज की एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। आज आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं आज की एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की होगी। आइए जानते हैं आज की एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। सो, मैं रैंडमली इस डेक को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे आपके पार्टनर की एनर्जी। आज आपके पार्टनर किस तरह की एनर्जीज में रहने वाले हैं, आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card over here is queen of cups का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is five of wands का कार्ड है। The next card over here is three of cups का कार्ड है। The next card over here is ace of wands का कार्ड है। सो, मैंने ना एक वीडियो पोस्ट की थी दो तीन दिन पहले कि नेक्स्ट टर्निंग पॉइंट आपके रिलेशनशिप में क्या होगा, एंड एक और वीडियो पोस्ट की थी कि THIRD PARTY का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। अब जो भी इस THIRD PARTY ने नेक्स्ट एक्शन लिया था ना नो मून पर, उसका रिजल्ट स्टार्ट हो गया है आज से। आज आपके पार्टनर की एनर्जीज में इंटरफेरेंस होती हुई नजर आ रही है और ये इंटरफेरेंस इस THIRD PARTY की एनर्जी की इंटरफेरेंस है और ये इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहने वाली है क्योंकि जो भी एक्शन इस THIRD PARTY ने लिया है उसके रिएक्शन की टर्म्स में आपके पार्टनर की एनर्जीज चेंज होंगी। आज आपके पार्टनर को ये महसूस होने वाला है कि इस रिश्ते के अंदर सब कुछ खत्म हो चुका है। वो एक मरे हुए सांप को लाठी से मार रहे हैं, उसका कोई लॉजिक नहीं बनता है। आपके पार्टनर अपने आप में जो उनके इमोशंस हैं आपको लेकर, उन्हें दबाते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर के अंदर जो भी आपको लेकर इमोशंस हैं उन्हें वो सप्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो आपके जो पार्टनर हैं आज वो किसी और की एनर्जीज में है, इस चीज का एहसास आपके पार्टनर को भी नहीं होगा।
आपके पार्टनर को बिल्कुल भी इस चीज़ की रियलाइजेशन नहीं होगी। एंड यहाँ पर फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आपके जो पार्टनर हैं उन्हें ये महसूस होगा आज कि जब आपने उन्हें इतना गलत समझ ही लिया है तो आपकी लाइफ के अंदर एंटर करने का फ़ायदा क्या है। आपकी लाइफ के अंदर एंटर करने का अब कोई लॉजिक बनता नहीं है। अब आप उन्हें गलत समझते हैं और इस गलत फहमी को दूर कर पाना उनके बस की बात नहीं है। सो आज आपके पार्टनर की डायरेक्शन चेंज होती हुई नजर आ रही है। आपके पार्टनर डायरेक्शन की टर्म्स में इस THIRD PARTY की ओर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। THIRD PARTY आपके रिलेशनशिप में आपके हालातों को, आपके रिलेशनशिप के हालातों को ओवरकम करती हुई नजर आ रही है और ये इस चीज़ का एहसास आपके पार्टनर को बिल्कुल भी नहीं होगा कि उनके अंदर ये चेंजेस क्यों हो रहे हैं। ठीक है, सो ये है आपके पार्टनर की एनर्जीज। I know थोड़ी चिंताजनक एनर्जीज हैं, लेकिन आप इन एनर्जीज को रोक सकते हैं। कैसे? ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज आपके पार्टनर की स्टार्ट हुई हैं। कल भी कुछ ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज नजर आ रही थी। आप आज कमेंट सेक्शन में कट ट्रांसफॉर्मेशन लिखेंगे with a cross sign, red colour का क्रॉस का साइन होता है, उसके साथ आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। ये स्विच वर्ड जो होते हैं ये काम करते हैं। कई लोगों के केस में एनर्जीज चेंज होना बंद हो जाती हैं, लेकिन जहां पर ब्लॉकेजेस बहुत गहरी होती हैं वहां पर फिर भी ट्रांसफॉर्मेशन होती है। तो आप अपनी तरफ से एफर्ट कीजिए ना, आप कमेंट सेक्शन में cut transformation with a cross लिख दीजिएगा एंड वो दोनों जो वीडियोस हैं उन्हें ज़रूर देख लीजिएगा कि किस तरह से आपकी लव लाइफ के अंदर ये टर्निंग पॉइंट आ रहा है। सो, आइए जानते हैं आपकी एनर्जीज आज किस तरह की होंगी, आप आज किस तरह की एनर्जीज में रहने वाले हैं। आइए जानते हैं आप आज किस तरह की एनर्जीज में रहने वाले हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is nine of cups का कार्ड है। The next card over here is seven of swords का कार्ड है। The next card is judgement का कार्ड है। The next card over here is death, transformation का कार्ड है। देखिए आपके केस में भी तो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। इस THIRD PARTY ने जो भी इम्पैक्ट क्रिएट किया है उस चीज का असर आपकी एनर्जीज में भी आज नजर आ रहा है। आप भी आज अपने पार्टनर को लेकर बहुत ही ज्यादा नकारात्मक सोच रखने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर बदलते जा रहे हैं और जब उनके अंदर इस तरह के बदलाव हैं तो आप कब तक अपनी जिंदगी को रोक कर रखेंगे। आपको आपके पार्टनर ने जो कुछ भी आपके साथ किया वो आज बहुत ज़्यादा याद आने वाला है। आप ये बात सोचेंगे कि उन्होंने आपको चीट किया, उन्होंने आपको बैक स्टैब किया, तो आपको उन्हें कोई भी किसी भी तरीके का मौका नहीं देना है। ठीक है, और आज आप एक पेन की एनर्जीज में नजर आ रहे हैं। आप आज एक हार्ट ब्रोकन एनर्जीज में रहने वाले हैं।
आप ये सोचेंगे कि आपकी तो सिर्फ इतनी सी इच्छा थी कि आप अपनी पूरी ज़िंदगी लॉयल्टी के साथ अपने पार्टनर के साथ गुजार पाएँ, लेकिन आपके पार्टनर को वो चीज़ भी मंजूर नहीं थी। आपके पार्टनर कभी आपके प्यार को ही नहीं समझ पाए, आपके पार्टनर ने कभी आपकी रिस्पेक्ट ही नहीं की और इस वजह से अब आप इस रिलेशनशिप में आगे की ओर नहीं बढ़ेंगे। ये चीज़ आप अपने मन में सोचने वाले हैं। एंड आज आपकी एनर्जीज में एक चीज़ और नज़र आ रही है, इस डिले से, इस पोस्टपोनमेंट से आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड नज़र आ रहे हैं। इस वजह से भी आज आप इस रिश्ते से आगे बढ़ने की कोशिश करने वाले हैं। देखिए, प्लीज़ समझदारी से डिसीजन लीजिएगा। ये एनर्जी आपकी नहीं है, इस एनर्जी के साथ छेड़छाड़ कोई और पर्सन कर चुका है, तो अपनी एनर्जीज को भी संभालने की कोशिश कीजिएगा। आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.